कि सलाम अलेकुम उमीद है कि आप लोग खारियस होंगे वाशिंग के हवाले से हम ने कुछ प्रिविएस वीडियो बनाई थी इसमें कम्प्लीट हमारा नहीं हुआ था तो एक भाई ने मुझे रिमाइंड भी कराया कि रिंस वाउच और विलीच वाउच और अंजाइम वाउच होई यह रह रही है इसके वाल हम जो तो पता हैं असल में इसके इसलिए रहती है कि वीचे में कुछ और वीडियो भी आयती है जो रिलेटेड टू सब्जेक्ट नही कुछ चीज़े लेखेंगे ताकी हमारा व्रॉष्य कर तो इसके बारे में कुछ पहले बतायागी है हो इस फो 극्ष के जाता है तो उसमें हम आज डिटेल से चीज़े देखते हैं डिटेल इस ज़्यादा है नहीं क्योंगे रिंस एक आहम सी वाश होती है जनर्नल वाश होती है चलें फिर भी हम इसको देख लेते हैं जो है Relat, Rinse Wash जो है। तो जो है जो है। यही ज झाहम महती है जो है। जो हैं बेडे जीक ज़ते हैं। जया। जंह सब्ढ़र करे कुने इस थ्यूसी। जो है। आजdogनार works जो है। जो है। जो है। The objective of the rinse wash is is to keep the fabric appearance as dark as possible. Since rinse wash is a light washing process, it does not cause major changes on the physical properties of ag." 1. 2. Fabric It is undoubtedly a process that need to be carefully examined and well analyzed, because it is one of the most commonly used washing processes and even the smallest change in fabric after washing have a great consequences on the siyon product. 3. Rinse wash की मदद से गार्मेंट की अपेरेंस को बिलू रेडर येलो इश लुक दी जाती है इस पर दर कौर्मेंट इस अमल में मुक्तलिक किसम के सौफनर इस्तमाल की जाते हैं रिंस वाश वाशिंग का एक लाइट प्रॉसेस है इसकी वज़ा से फैबरिक की खुस्सियात में कोई त झाजने की जरूरत होती है क्योंकि ये वाशिंग ये एक आम प्रॉसिस है मगर इसमें बेहतियाती फैबरिक में तब्द दीनी और stitch product में तब्दिली का बाइस बन सकती है जो आगे एक बहुत बड़ी problem का बाइस बन सकती है तो rinse wash को भी अच्छे तरीके से monitor करने की need है कि सफनर वगड़ा इसमाल करें टेस्पर्डर the requirement हमें जो requirement चाहिए होती है ब्लुश टून चाहिए होती है या ग्रीने श टून चाहिए होती है या reddish टून में चाहिए होता है तो इसी साफ से हम chemical इसमाल करते हैं या softener इसमाल किया आदे हैं कुछ सॉफनर के नाम जो आम इस्तमाल होते हैं मैं आपको बता भी देता हूं उसके अंदर के रिंस वाउच में कौन-कौन से सॉफनर इस्तमाल होते हैं विलो केमिकल यूस फोर रिंसिंग प्रॉसेस विसीपेक्ट, Н.W. Non Toxic Softner है हमारे पास इस्तमाल कर सकते हैं इसमें आप इज्यक्षम इस्तोन T.E.P. andde-bed die sterning agent के इस्तमाल कर सकते हैं वेल ॐ فसीन ओजेट के यह कुछ कॉमन सॉफनर हैं जो इस्तमाल कि जाते हैं इंडर्स्ट्री के अंदर और यह भी पॉसिबिलिटी है कि यह आपके अपनी इंडर्स्ट्री के अंदर किसी और नाम से इस्तमाल हो रहे हो। उन्हें अपने ही नाम रखे हैंव सॉफनर के मिछाओ के तो यह विए धियक तो दिया तो डिभी जिए अ-प्र अपने सम्सफलिया यह एए यह अईने रख दिया आपको आपने कुछ सेट साइड रखने के लिए मास्टर वारक शौट फरम इस्तमाल करते तो भूसकता है कि आपकी इंडस्ट्री के अंदर ये किसी और नाम से इस्ताव हो नो तो वारल इसके लावावा भी बहुत सारे सफनर होते जो इस्तावल होते हैं तो मैंने कुछ आपको zarate हैं कि को हम नहीं क्रहेंद आपके लिए आप було वाश होती है जिसमें सिर्फ जाफनर disastना करने के बाद गार्मन्न को विंस किया जाते है यह हमार आज का था लक्चर को जैसे कमेने पहल Twelve आपको पने तो इसमें कोई इतनी । भॉच चीज़े अभी है पर उसके बाद वो गार्मेंट निकाल ले जाता है और अपना डिजाइड जो होता है वह में बिल जाता है तो यह वाश हमारी आज कंप्लेट होगी उम्हेद है कि यह वीडियो भी आपको पसंद आई होगी आप पसंद करेंगे इस वीडियो को भी जैसे कि आपने मुझे कहा भी तर तो अपना ख्रयाल लखिएगा नेक्स वीडियो में इंशाला हम डिसकस करेंगे इंजाइम वाश उसके बाद हम बिलीच वाश डिसकस करेंगे अपना ख्रयाल लखिएगा अलाफ़स झाल वाश बिलीच्स झाल